हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Kaajal Mangukiya, gynaecologist, obstetrician and IVF specialist from Orchid Hospital and IVF centre Surat. आज हम बात करेंगे हमारे जो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन आया है उसके बारे में कि मैम मेरी शादी को चार साल हो गए हैं, आ, सारे रिपोर्ट्स नॉर्मल है फिर भी कंसीव नहीं हो रहा है नॉर्मली, सो क्या करना चाहिए? तो फ्रेंड्स, काफ़ी सारे लोग रहते हैं जिनको हम बोलते हैं कि Unexplained Infertility, यानी कि हस्बैंड के रिपोर्ट्स नॉर्मल है, सीमेन एनालिसिस में काउंट नॉर्मल है, मोटिलिटी नॉर्मल है, मॉर्फोलॉजी भी नॉर्मल है, वाइफ जो है उनका सोनोग्राफी, ओवरीज उनके नॉर्मल है, दोनों बाजू के फेलोपियन ट्यूब्स ओपन है, यूट्रस में भी एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं है और इसके बावजूद भी पेशेंट कंसीव नहीं कर पाता है। इसे हम कहते हैं Unexplained Infertility, यानी कि स्पेसिफिक कोई भी रीज़न नहीं है कि वह क्यों कंसीव नहीं कर रहे। तो ऐसे पेशेंट्स में IUI का जो ट्रीटमेंट होता है, यानी कि इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन, आपको पीरियड के सेकेंड डे से कुछ मेडिसिन दिए जाते हैं ताकि आपके जो एग्स हैं वह अच्छी क्वालिटी के और उसका ग्रोथ अच्छे से हो। जैसे ही ओव्यूलेशन हो जाता है ऑन ऑन एन एवरेज ट्वेल्व या तो फोर्टीन डे पे अगर आपके पीरियड्स रेगुलर है तब, सो, एक बार ओव्यूलेशन हो जाता है वह कंफर्म करके फिर इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन, यानी कि यूट्रस के अंदर आपके हस्बैंड का जो सैंपल होता है, सीमेन सैंपल, उसको वॉश करके और फिर उसको यूट्रस के अंदर रखा जाता है, जिस प्रोसीजर को इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन यानी IUI प्रोसीजर कहते हैं। हमारे और भी वीडियोस हैं जिसमें हमने एग्जैक्ट IUI प्रोसीजर का लाइव वीडियो भी बताया है, तो वह भी आप देख सकते हैं। It is a very simple procedure, it is at all painless procedure और इतना ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं लगता है। सो आई थिंक आपने बोला है कि चार साल हो गया है शादी को, तो आप IUI के ट्रीटमेंट का ऑप्शन ले सकते हैं और उसमें आपको सफलता मिलने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। Thank you friends for watching this video. अगर आपके और भी कोई कमेंट्स हैं तो आप ज़रूर से कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपके कोई क्वेरीज है, आपको लगता है कि कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे हम वीडियो बनाएं, तो वह भी आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। Thank you.